आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे अडानी इंटरप्राइजेज स्टॉक के बारे में। इस समय ये स्टॉक देखेंगे तो जिस प्रकार से एक बड़े रिवर्सल इस स्टॉक के अंदर देखने को मिला, यहाँ देखेंगे कि 2550 के आसपास के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। ओवरऑल जो टेक्निकल ट्रेंड है वो काफ़ी पॉजिटिव है, न्यूज़ भी काफ़ी पॉजिटिव दिखी है और जब तक 2320 के लेवल को नीचे की तरफ ब्रेकडाउन नहीं करे तब तक स्ट्रॉन्ग है। और यहाँ से जो लेवल आएंगे 2620, 2750 और 3000, ये तीन लेवल निकल करके आते दिख रहे हैं। आगे इसके न्यूज़ या ट्रेंड को डिस्कस करें इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन कर लिया है जो कि बिल्कुल फ्री है, और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ शेयर करेंगे और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे, जिससे कि आपको एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप में जोड़ दिया जाए। यहाँ देखेंगे तो इंडिविजुअल कुछ भी न्यूज़ नहीं है, जो न्यूज़ थे, जो न्यूज़ ड्रिवन ट्रेंड दिखा था वो हमने दिखा। जेक्यूजी के तरफ से फंड लगाने की बात की जा रही है, एएसएम कैटेगरी में जाते दिखा और सुप्रीम कोर्ट से जो क्लीन चिट मिली और twelve hundred, twelve, thousand five hundred crore की फंड रेज कर रही है, इतने ही सभी न्यूज़ दिख रहे थे। यहाँ देखेंगे तो कंपनी जो है अपना बेस्ट कर रही है डेट को कम करने का और जो भी मोनेटाइज कर सकती है उसको करने का, फंड रेज को करने का। यहाँ देखें तो इसके वॉल्यूम ब्रेकआउट दिखे, हाईएस्ट एवर वॉल्यूम दिखा कहाँ, 2340 के आसपास। इसके बाद स्टॉक ने 2640 तक के लेवल्स टच करे, इसीलिए हमने कहा कि इस समय 2320 के एसएल को लेंगे और अगेन पहला टारगेट ये होगा, इसके बाद 2750 और 3000 तक के लेवल्स दिखेंगे। ये तो वॉल्यूम टेक्निकल एनालिसिस है। इसके साथ ही देखेंगे तो डिलीवरी काफ़ी बेहतर दिख रही है, टेक्निकल ट्रेंड भी पॉजिटिव दिख रहा है और इस समय 2320 के स्ट्रिक्टली एसएल को फॉलो करेंगे।